प्रभु भक्तजनों, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को aja ekadashi के नाम से जाना जाता है। हिंदू धर्म में ekadashivrat का बहुत अधिक महत्व है। ekadashivrat रखने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। एकादशी के दिन विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार aja ekadashi का व्रत रखने वाले को अश्वमेघ यज्ञ के बराबर पुण्य मिलता है और व्रत रखने के साथ ekadashivrat की कथा सुनने से श्री हरि सभी कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। चलिए ekadashivrat की कथा आरंभ करते हैं। यह ekadashivrat की कथा राजा हरिश्चंद्र से जुड़ी हुई है। प्राचीन काल में हरिश्चंद्र नामक एक चक्रवर्ती राजा राज्य करते थे। उसने किसी कर्म के वशीभूत होकर अपना सारा राज्य और धन त्याग दिया, साथ ही अपनी स्त्री, पुत्र और स्वयं को भी बेच दिया। वह राजा चांडाल का दास होकर सत्य को धारण करता हुआ मर्तकों का वस्त्र ग्रहण करता रहा, मगर किसी प्रकार सत्य से विचलित नहीं हुआ। कई बार राजा चिंता के समुद्र में डूबकर विचार करता कि मैं कहाँ जाऊं जिससे मेरा उद्धार हो। इस प्रकार राजा को कई वर्ष बीत गए। एक दिन राजा इसी चिंता में बैठा हुआ था कि गौतम ऋषि वहां आए। राजा ने उन्हें देखकर प्रणाम किया और सारी दुख भरी कहानी कह सुनाई। यह सुनकर गौतम ऋषि बोले कि राजन, तुम्हारे भाग्य में आज से सात दिन बाद भाद्रपद कृष्ण पक्ष की अजा नाम की एकादशी आएगी, तुम विधि पूर्वक उसका व्रत करो। गौतम ऋषि ने कहा कि इस व्रत के पुण्य प्रभाव से तुम्हारे समस्त पाप नष्ट हो जाएंगे। इस प्रकार राजा से कहकर गौतम ऋषि उसी समय वहां से चले गए। राजा ने उनके कथानुसार एकादशी आने पर विधि पूर्वक व्रत व जागरण किया। उस व्रत के प्रभाव से राजा के समस्त पाप नष्ट हो गए। स्वर्ग से बाजे बजने लगे, पुष्पों की वर्षा होने लगी। उसने अपने मृतक पुत्र को जीवित और अपनी स्त्री को वस्त्र आभूषणों से युक्त देखा। व्रत के प्रभाव से राजा को पुनः राज्य मिल गया और अंत में वह परिवार सहित स्वर्ग को गया। हे राजन, ये सब aja ekadashi के प्रभाव से ही हुआ है। अतः जो मनुष्य यत्न के साथ विधि पूर्वक इस व्रत को करते हुए रात्रि जागरण करते हैं, उनके समस्त पाप नष्ट होकर वे अंत में स्वर्गलोक को प्राप्त होते हैं। इस एकादशी की कथा के श्रवण मात्र से अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होता है। जय श्री विष्णु भगवान की जय।